अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to learn कि मॉकअप्स कैसे क्रिएट किए जाते हैं। तो मॉकअप्स क्रिएट करने से पहले वी हैव टू डिस्कस कि मॉकअप्स हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और इसके क्या बेनिफिट्स हैं। तो मॉकअप्स डाउनलोड करने के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, वो मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ। और इसका बेनिफिट ये है कि आप कोई भी डिज़ाइन करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आप कोई टी शर्ट डिज़ाइन करते हैं, आप किसी कप का डिज़ाइन करते हैं, कोई स्टैम्प डिज़ाइन कर रहे हैं, कोई लेबल डिज़ाइन कर रहे हैं, कोई पैकेज डिज़ाइन कर रहे हैं, whatever you are going to design, अच्छी प्रैक्टिस ये है कि आप उसको mockup के ऊपर प्लेस करें और see that how it looks like, और उसको अपने क्लाइंट के साथ और अपने टीम मेंबर्स के साथ शेयर करें। सो, आपके डिज़ाइन का जो इम्पैक्ट है that will increase a lot. तो अगर हम यहाँ पे प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो इस वक्त मेरे सामने ग्राफिक बर्गर ओपन है। आप ग्राफिक बर्गर से मल्टीपल मॉकअप्स को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा जी हमारे पास P S D mockups dot com है, यहाँ पे आपको बड़े इंटरेस्टिंग मॉकअप्स मिलेंगे। इसके अलावा हमारे पास ग्राफ बेरी डॉट कॉम, यहाँ पे आपको इंटरेस्टिंग मॉकअप्स मिलेंगे। इसके बाद जी mockups design dot com, you can see the designs. तो आप जो भी डिज़ाइन बनाते हैं, for example you are designing a calendar, तो आप कैलेंडर डिज़ाइन करने के बाद डाउनलोड दिस mockup और अपने डिज़ाइन को इस पे प्लेस करके देखें कि वो कैसा लगता है। इसके बाद हमारे पास एक और वेबसाइट है mockup world dot C O, तो यहाँ पे भी आपको इंटरेस्टिंग मॉकअप्स देखने को मिलेंगे। एक और वेबसाइट है free design resources dot net और इसकी कैटेगरीज है फ्री मॉकअप्स, तो यहाँ पे आपको कुछ मॉकअप्स देखने को मिलेंगे। सो, अगर आप इसमें से कोई वेबसाइट यूज़ करना चाह रहे हैं, आप इसमें से कोई वेबसाइट यूज़ कर लें मॉकअप्स डाउनलोड करने के लिए। इसके अलावा just write on Google P S D mockups, तो आपको यहाँ पे बेशुमार वेबसाइट्स मिलेंगी। आप इन वेबसाइट्स पे जाके फ्री मॉकअप्स डाउनलोड कर सकते हैं। या आप इमेजेस में जाएं और यहाँ से देखें कोई ऐसी वेबसाइट जो आपको फ्री मॉकअप्स प्रोवाइड करी है और mockup आपको अच्छा लगता है और आपके डिज़ाइन के साथ एंगेज कर जाएगा। So just click on it, go to the website and download the mockup. तो मैंने एक mockup डाउनलोड किया हुआ है। So let's open the mockup in Photoshop.
इसके बाद मैं इसकी लेयर्स में जाता हूँ और यहाँ से जाके मैं इस लेयर को हाइड कर लेता हूँ। इस ग्रुप को हम ओपन करते हैं और इसको कर लेते हैं जी विजिबल। इसके बाद एंड्रॉयड इंस्टाग्राम यूआई इसको भी हाइड कर लेते हैं और अपनी कोटेशन डिज़ाइन को हम आईफोन इंस्टाग्राम यूआई के mockup में प्लेस करके देखते हैं। यहाँ पे कुछ टेक्स्ट हैं, हम आईफोन एंड्रॉयड इन दोनों को हाइड कर लेते हैं because we do not need it. इसके बाद ही मैं आईफोन इंस्टाग्राम यूआई इस लेयर को ओपन करता हूँ और यहाँ पे जिसने इस mockup को डिज़ाइन किया है उसने इस लेयर का नाम रखा हुआ है प्लेस पिक्चर। तो अगर आपको कुछ ऐसा टेक्स्ट ना मिले उस लेयर के साथ, so you will have to find कि वो कौन सी लेयर है जहाँ पे जाके मैंने अपनी पिक्चर को प्लेस करना है। सो प्लेस पिक्चर, तस्वीर आप अपनी यहाँ पे प्लेस करेंगे जो कि इस ग्रे एरिया में अपडेट होगी। और इसके अलावा ये जो आपको ऊपर एवाटार नज़र आ रहा है, अगर आप इसको भी अपडेट करना चाहते हैं सो उसने इसकी भी ऑप्शन दी हुई है। So you can place your avatar, you can place your image. So हम यहाँ पे इमेज को प्लेस करते हैं। सो मैं इस आइकॉन पे डबल क्लिक करूँगा, इसने हमें एक और टैब ओपन कर दिया जो कि लेयर 121.psb। हम इस लेयर में आते हैं, इस ग्रे एरिया को हाइड कर लेते हैं और अपने इंस्टाग्राम डिज़ाइन को, जो कि हमने कोटेशन डिज़ाइन किया था फॉर सोशल मीडिया, इसको हम अपने डिज़ाइन में प्लेस करते हैं। सो इसको फिट कर लेते हैं जी इस स्पेस के अंदर। ठीक है, मैंने कोशिश की है कि मैं अपने डिज़ाइन को जो इसकी बाउंड्री है उसे थोड़ा सा बाहर लेके जाऊं ताकि वाइट लाइंस हमें नज़र ना आए डिज़ाइन के अंदर। So just go into the layer. इसके बाद हम इसको यहाँ से कमिट कर लेते हैं, इस टिक पे क्लिक करें। इसके बाद इस फाइल को सेव कर लेते हैं। सो फाइल सेव, तो dot P S P file save हो गई। इसके बाद हम इस टैब को क्लोज़ कर लेते हैं। तो जो हमने dot P S P file में अपने डिज़ाइन को प्लेस किया था उसको सेव करने के बाद उसने हमारे डिज़ाइन को अपडेट कर दिया जो हमारा mockup था। सो इस mockup को हम मिडल में प्लेस कर लेते हैं। सो मैंने इस लेयर पे क्लिक किया और मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल टी प्रेस कर रहा हूँ। ठीक है, तो हम इसको ट्रांसफॉर्म करते हैं, इसको चेंज कर लेते हैं इसकी पोजीशन को।
take it to the middle, ठीक है, और इसके बाद हम दोबारा इसको कॉमेंट कर लेते हैं, राइट जी। इसके बाद हम इस इमेज को सेव कर लेते हैं। So we are going into the file, save as, और डेस्कटॉप पे सेव करते हैं एज जेपेग। इसको कर लेते हैं जी quotation mockup, save the file, press okay. तो डेस्कटॉप पर जाके देखते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट्स हैं। So quotation mockup dot J P G, इसको ओपन करते हैं। सो ये हमारे पास mockup डिज़ाइन है जिसमें हमने जो कोटेशन डिज़ाइन किया था वो एज आ इंस्टाग्राम पोस्ट हमें नज़र आ रहा है। सो, एक कोटेशन डिज़ाइन किया और उसको इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने से पहले we can see that how it will look alike. So अगर आप किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हैं और आपने उसकी पोस्ट को डिज़ाइन कर लिया है, so the better way is कि आप उसको mockup में प्लेस करें और उसके बाद अपने क्लाइंट के साथ उसको शेयर करें। So this is how you can create the mockups. So update the design, save the file and share it with your clients. See you in the next lesson. Thank you so much.